हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे, कई पेंशनर्स के मैसेज आ रहे हैं और यहाँ पे दोस्तों हम बात करेंगे जो आपका डीए जो है 53% वो आपका बेसिक में Merge को लेकर अब बहुत ज़्यादा जो है डिस्कशन तेज़ हो गया है। और यहाँ पे हम बात करने जा रहे हैं जो कि अभी जो कैबिनेट मीटिंग हुई थी और कैबिनेट मीटिंग में जो 53% डीए अनाउंस किया गया था, उसके बाद से जो है अब क्योंकि ये 50% अब क्रॉस किया गया है और जहाँ पे अभी चर्चा चल रही है कि पहले जो है जो नियम था वो था कि 50% या उससे बढ़कर, तो अगर 50% के हिसाब से अगर इसको इम्प्लीमेंट किया जाता तो शायद इतना बेनिफिट नहीं होता। अब जो है <clears throat> जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि सरकार की तरफ से भी जो है इसमें क्या आश्वासन दिया गया है कि 53% ब-, जो डीए हो चुका है इसको किस तरीके से Merge करने पर सरकार की तरफ से क्या स्टेप्स है उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों बात करेंगे हम लोग क्या जो दिवाली का बोनस है वो पेंशनर्स के लिए भी लागू है, क्योंकि और दोस्तों पेंशनर्स खासकर जो है हम लोग बात कर रहे हैं एडहॉक बोनस की, तो ग्रुप बी और ग्रुप सी के लिए, और इसके ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा चर्चा तेज़ हो चुकी है क्या ये सर्विस जो सर्विस कर रहे हैं उनके लिए है कि ये पेंशनर्स के लिए भी लागू है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं आज के इन दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों और चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों जैसा कि हमने बताया कि अब 50% डीए क्रॉस कर चुका है और अब जो है सही टाइम है जहाँ पे आपको जो है ये जो 50% वो Merge कर दिया जाए और 3% जो है एक्स्ट्रा डीए की कैलकुलेशन शुरू हुआ। और अगर जो है जनवरी में जो है 3% और बढ़ता है तो 50% ऑलरेडी आपका बेसिक का पार्ट हो चुका है। अब इसके ऊपर जो भी होगा वो डीए जो है 3, 6, 9% जो भी कुछ होगा। और इस केस में अगर अभी भी 50% जो है डीए जो है इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है और 3% उसमें डीए की कैलकुलेशन होती है, तो इस टाइम पे भी अगर हम बात करें कि अगर टोटल 53% पे अगर देखें तो सिपाही रैंक पे इकतीस हज़ार तीन सौ नौ रुपये मिल रहा है। और यही अगर हम करें बेसिक 50% और उसमें 3% हम ऐड करें, 3% होता है 921, तो इकतीस हज़ार छः सौ सोलह रुपये, तो इकतीस हज़ार तीन सौ नौ और इकतीस हज़ार तीन छः सौ सोलह लगभग लगभग जो है आप देख सकते हैं कि तीन सौ रुपये या तीन सौ छः रुपये का बेनिफिट मिल रहा है, पर बेनिफिट मिल रहा है। अगर हम लोग सीधे सीधे 50% पे इसको करते हैं तो 50% पे आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलता Merge करने पे। तो वही आपको बात कर रहे हैं कि जो आपको तीन सौ रुपये, छः सौ रुपये, नौ सौ रुपये जो भी इसमें बेनिफिट मिल रहा है वो अब मिलना शुरू हुआ है, जबकि आपका डीए जो है या डीआर जो है वो 50% क्रॉस कर चुका है और हमारे पास 3% एक्स्ट्रा है। और इसीलिए दोस्तों जो सरकार से ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो डीए डीआर है उसको 53 परसेंट जो है, जिसमें 50 परसेंट Merge कब करने जा रहे हैं तो वहाँ पे पहली बार ये आया है कि अब जो है ये वाला मुद्दा जो है डिस्कशन में है, क्योंकि अब इसका जो है सेंस बनता है। 50 परसेंट पे ऑर्डर वाइज सेंस बनता था क्योंकि 7thpaycommission में कहा गया था, लेकिन बेनिफिट वाइज उस टाइम पे बेनिफिट उतना नहीं मिलता या नहीं मिलता। लेकिन अभी जो है 50 से जो 3 एक्स्ट्रा गया है, अब आपको 3% का बेनिफिट, और जैसा कि मैंने आपको एग्जांपल में बताया कि अगर आप नायक की भी बात करें तो अगर 53% के हिसाब से करेंगे तो बत्तीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर रुपये है, लेकिन इसको तोड़ देंगे अगर आप कि पहले 50% Merge कर देते हैं और उसके बाद से उसमें 3% D A D R add करते हैं, तो उस केस में आपको जो है बत्तीस हज़ार आठ सौ सत्तर अभी मिल रहा है और उसको करेंगे तो आपको मिलेगा तैंतीस हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये। तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि लगभग जो है 310 या 320 रुपये का फ़ायदा हो रहा है, इसको ब्रेकअप करते हैं तो। और इसी वजह से जो है आ, मंत्री जी ने भी कहा है कि ये डिस्कशन में चल रहा है और डीए Merge की पूरी की पूरी संभावना है। बात करते हैं दोस्तों दूसरे अपडेट की, और ये अपडेट है कि पूर्व सैनिकों को के खाते में भी, यानी कि पेंशनर्स के खाते में, दोस्तों ये सभी पेंशनर्स के लिए नहीं है, ग्रुप बी ग्रुप सी जिन्होंने जो पिछले साल रिटायर हुए हैं, यानी कि मार्च में रिटायर हुए हैं, मार्च के बाद रिटायर हुए हैं, और जिन लोगों ने पिछले फाइनेंशियल ईयर में पूरा काम किया था, 6 महीने से अधिक का काम किया था, उन सब के लिए अपडेट है कि उन वो सभी जो है, जो एडहॉक बोनस है 6908 का जो फुल जो मैक्सिमम जो कैलकुलेशन है उसका उनको बेनिफिट मिलेगा। तो अभी तक जो सब जगह ये चल रहा था कि सर्विंग लोगों को ही मिलने वाला है, ऐसा नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये हमेशा जो है पिछले फाइनेंशियल ईयर में मिलता है और जिन लोगों ने पिछले फाइनेंशियल ईयर में काम किया है वो चाहे अभी काम कर रहे हैं या वो रिटायर हो गए हैं, उन सबको जो है इसका जो है प्रॉपर बेनिफिट मिलेगा। और वो कैलकुलेशन होता है 6 महीने के बाद से, जिन्होंने भी 6 महीने पूरे काम किए हैं उस हिसाब से कैलकुलेशन होता है, क्योंकि ये पर डे का होता है, पर मंथ का होता है। तो अगर आप 7 महीने करते हैं तो उसको उतना मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। तो ऐसा है कि पूरा का पूरा अगर आप 7 महीने काम करते हैं तो आपको 7 महीने का ही मिलेगा, अगर आप 8 महीने काम करते हैं तो 8 महीने का मिलेगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आपको एडहॉक बोनस जो भी ग्रुप बी ग्रुप सी के जो है पेंशनर्स हैं जो कि रिटायर हो चुके हैं, पिछले साल कार्यरत थे, उनको इसका बेनिफिट मिलने वाला है। दोस्तों ये थे आज के दो इम्पॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.